Hey everyone, welcome to Raj Economics and Commerce Classes. मैं हूं नीरज कुमार और आज मैं आप लोगों के बीच आ गया हूं environment and sustainable development का टॉपिक लेकर के। ये पार्ट वन है, है ना, पार्ट टू भी आएगा नेक्स्ट डे, ठीक है। ध्यान रखिएगा, ये Indian Economy का एक इम्पोर्टेंट चैप्टर है, राइट, जो class12 CBSE के स्टूडेंट्स या फिर जैक बोर्ड क्लास इलेवेंथ के स्टूडेंट को पढ़ना है, है ना। आज के इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि concept of environment मतलब environment क्या होता है, उसका सिग्निफिकेंस क्या है, उसका मतलब क्या फंक्शंस है, है ना, रिन्यूएबल non renewable resources क्या होते हैं, फिर environment से रिलेटेड प्रॉब्लम्स क्या है, इसके अलावा एनवायरमेंटल डिग्रेडेशन क्या होता है, इन सबों के बारे में देखेंगे, ठीक है। तो चलिए अब हम लोग समझते हैं concept of environment, राइट। देखिए, जब भी हम बात करेंगे concept of environment का, तो जो हमारे आसपास है सारा का सारा वही हमारा environment है, ठीक है। इसीलिए कहा जाता है कि ये जो environment होता है ये हम ह्यूमन पे काफी इफेक्ट करता है, ठीक है, ये हमें, ये इन्फ्लुएंस करता है हमारे लाइफ लाइन को, ठीक है। ध्यान रखिएगा, वही कहता है it is the sum total of surroundings and totality of resources that affect our existence and quality of life. मतलब जो हमारा को एग्जिस्टेंस डिटरमाइन करता है, जो हमारा क्वालिटी ऑफ लाइफ डिटरमाइन करता है, हमारे आसपास का जो वातावरण है, यही हमारा क्या कहलाता है, environment, ठीक है। ध्यान रखिएगा, according to environment protection act 1986, इसमें भी environment को डिफाइन किया गया है। कैसे? Environment includes water, air, land and the inter relationship which exist among between water, air, land and human beings and other creatures, plants, microorganisms and property, ठीक है। मतलब environment का मतलब क्या है, ये वाटर, एयर, लैंड वगैरह वगैरह जो भी चीजें हैं उनको इंक्लूड करता है, साथ में रिलेशन स्टैब्लिश करता है, रिलेशंस बताता है कि water, air, land, human beings ये सब जो है इनके बीच में किस प्रकार का संबंध है, ठीक है, इसे बताता है हमा-, हमारा कौन सा environment, ठीक है। ध्यान रखिएगा, environment इंक्लूड्स लिविंग एलिमेंट्स, जिसको हम लोग बायोटिक एलिमेंट्स कहते हैं। बायोटिक एलिमेंट्स मतलब प्लांट्स, एनिमल्स, ये सब हो गया, as well as non living elements जिसको अबायोटिक बोलते हैं, that is air, water, land, soil, minerals, ठीक है, या अदर नेचुरल रिसोर्सेज। क्लियर।
which make up our surroundings and impact our existence and quality of life. ठीक है, ये क्या है? बेसिकली दोनों प्रकार के एलिमेंट पाए जाते हैं, लिविंग एलिमेंट और नॉन लिविंग एलिमेंट। ठीक है, और उसी के द्वारा है ना ये पूरा का पूरा जो हमें चारों तरफ दिखता है यही हमारा क्या है, environment है। ठीक है, सबका इंपॉर्टेंट रोल होता है ह्यूमन के, अ, क्वालिटी ऑफ लाइफ, ह्यूमन का एग्जिस्टेंस कहीं ना कहीं एक दूसरे पे सब पे डिपेंड करता है। ठीक है, अगर हम बात करें सिग्निफिकेंस क्या है या फिर फंक्शन ऑफ environment, तो याद रखिएगा environment offers resources for the production. Simple सी बात है, अगर environment की अगर बात करें तो यहाँ पे काफी सारे रिसोर्सेज हैं, ठीक है, विच आर फ्री अवेलेबल, है ना, as a gift from the nature, जो हमें क्या है नेचर के द्वारा फ्री में अवेलेबल हमारे लिए है। ठीक है, इन रिसोर्सेज का यूज होता है प्रोडक्शन प्रोसेस में, तभी हम लोग गुड्स एंड सर्विसेज बना पाने के लायक होते हैं। ठीक है, जैसे सिंपल सी बात है ना, कहा जाता है प्रोडक्शन, वैसे भी प्रोडक्शन का मतलब क्या होता है, conversion of natural resources into useful thing. ठीक है, जैसे सिंपल सी बात है, कोई भी चीज का प्रोडक्शन करना हो तो वहां पर कहीं ना कहीं environment का, इन्वायरमेंटल जो नेचुरल रिसोर्सेज है उसका इन्वॉल्वमेंट आता है। जैसे एक चिप्स का फैक्ट्री है, तो चिप्स का फैक्ट्री में इनपुट चाहिए पोटैटो, और पोटैटो कहाँ पे होता है, लैंड पे होता है। दिस इज environment. ठीक है, ये हो गया हमारा नेचुरल रिसोर्सेज। क्लियर। दूसरा environment का क्या फंक्शन है, environment सस्टेन्स लाइफ। देखिए environment के अंतर्गत सन, सोइल, वाटर, एयर, ये सब चीजें भी आता है। ठीक है, जो ह्यूमन लाइफ के लिए काफी इंपॉर्टेंट है, है ना। अगर ये सब एलिमेंट अवेलेबल ना हो तो हमारा एग्जिस्टेंस हो ही नहीं सकता है। ठीक है, फिर है environment असिमिलेट्स वेस्ट, जो जितने वेस्टेज जो प्रोड्यूस होता है फैक्ट्रीज के द्वारा या प्रोडक्शन कंजम्पशन के प्रोसेस में जितने भी वेस्टेज आते हैं, इन वेस्टेज को environment एब्जॉर्ब कर लेता है। ठीक है, environment ही है जो उसको अपने अंदर क्या करता है, उसे नष्ट कर देता है। ठीक है, यहां तक कोई दिक्कत नहीं है। और क्या है, environment enhance quality of life. देखिए सिंपल सी बात है कि हमारे आसपास नदी, ओशियंस, माउंटेन, डेजर्ट्स है, जहां पे लोग जो है ना इंजॉय करते हैं इन सराउंडिंग्स को और क्वालिटी ऑफ लाइफ को बेटर बनाते हैं। ठीक है, तो दीज आर द सिग्निफिकेंस और फंक्शंस ऑफ environment. कोई दिक्कत नहीं। environment में एक टर्म बहुत ज्यादा यूज होता है, वो क्या होता है, रिसोर्स के बारे में। जो नेचुरल रिसोर्सेज होते हैं वो दो प्रकार के होते हैं, मतलब बेसिकली क्या क्या, renewable resources और non renewable resources. ठीक है, renewable resources किसको बोलते हैं, those which can be replenished, मतलब जिसको दोबारा, जो दोबारा बन सकता है, वो एग्जॉस्ट नहीं करता है। ठीक है, वो खत्म नहीं होने वाला चीज है। जैसे सिंपल सी बात है, एयर, वुड, ये सब चीजें क्या है, खत्म नहीं होने वाला चीजें हैं। ठीक है, लेकिन नॉन renewable resources की बात कर, जब करें तो ऐसा रिसोर्सेज है विच कैन एग्जॉस्ट, जो खत्म हो सकता है, ठीक है, उसके यूज से वो मात्रा घट जाएगी क्योंकि उसको बनने में लाखों करोड़ों साल लग जाते हैं, ठीक है। जैसे फॉसिल फ्यूल, कोल, है ना, ये सब चीजें क्या है, ये सब वो चीजें हैं जो नॉन renewable resources हैं, एक बार खत्म हो गया तो दोबारा नहीं बन सकता है, हम ह्यूमन लाइफ को दोबारा वो मिल नहीं सकता है क्योंकि उसके बनने का प्रोसेस काफी लॉन्ग होता है, अरबों करोड़ों साल होता है, ठीक है। तो इसीलिए renewable resources जो खत्म नहीं हो सकता है, दोबारा साइकिल के रूप में चलते रहता है, है ना, और नॉन रिन्यूएबल जो खत्म हो जाएगा तो फिर दोबारा नहीं हो सकता है, नहीं आ सकता, ठीक है। सिंपल डेफिनेशन। आगे अगर बढ़े तो कहता है problems related to environment. कहता है देखिए environment हमने जाना कितना इंपॉर्टेंट है ह्यूमन लाइफ के लिए, लेकिन ये जो environment है इसमें प्रॉब्लम्स क्रिएट कर दिए हम लोग, है ना। कैसे प्रॉब्लम क्रिएट हो रहा है? Problems of pollution, problem of excessive exploitation of natural resources या फिर डिग्रेडेशन ऑफ नेचुरल रिसोर्सेज, ठीक है। सिंपली Pollution एक बहुत मेजर प्रॉब्लम प्रेजेंट टाइम का है, ठीक है। इसके अलावा जो नेचुरल रिसोर्सेज है उसका ओवर एक्सप्लोइटेशन कर रहे हैं ह्यूमन, अपने आवश्यकता के चक्कर में बहुत ज्यादा एक्सप्लोइट कर रहा है नेचुरल रिसोर्सेज का, ठीक है। तो ये एक प्रॉब्लम है जो आने वाले समय में आने वाले पीढ़ी को प्रॉब्लम दे सकता है, ठीक है। सबसे पहला Pollution की बात करते हैं हम लोग। कहते हैं Pollution का मतलब हो तो those activity production and consumption which challenge purity of air, water, है ना, एंड पॉल्यूट द environment. क्या कहता है? Pollution ऐसा प्रोडक्शन कंजम्पशन की ऐसी एक्टिविटी है जो, अ, एयर की प्योरिटी घटाती है, वाटर की घटा देती है और environment को पॉल्यूट कर देती है, ठीक है। कहता है अभी के समय में प्रोसेस ऑफ ग्रोथ जो है, हर कंट्री चाह रहा है डेवलपमेंट ज्यादा से ज्यादा करे, इसके लिए बहुत ज्यादा इंडस्ट्रियलाइजेशन किया जा रहा है। तो इस प्रोसेस में क्या हो रहा है, प्रॉब्लम क्या आ रहा है, environment को काफी नुकसान पहुंच जा रहा है, ठीक है। Pollution बहुत ज्यादा फैल रहा है। वो Pollution किस रूप में हो सकता है? air pollution के रूप में हो सकता है, water pollution के रूप में हो सकता है, noise pollution के रूप में हो सकता है, ठीक है। तो वन बाय वन इन Pollution को थोड़ा सा समझ लेते हैं। अगर air pollution की बात करें, याद रखिएगा एयर हमारे लिए बहुत ही जरूरी है, ठीक है, क्योंकि एयर में ऑक्सीजन होता है, ऑक्सीजन हमारे जिंदगी के लिए कितना जरूरी है वो आपको पता है, ठीक है। कहता है pollution of air implies pollution of essential element of life, मतलब अगर एयर खराब हो रहा है, एयर की क्वालिटी खराब हो रही है, है ना, तो इसका मतलब क्या है, एक हमारे जिंदगी का जो एक इंपॉर्टेंट एलिमेंट है लाइफ का, वो बर्बाद हो रहा है, ठीक है। ये जो एयर में, मतलब एयर जो हमारा है उसकी क्वालिटी प्योरिटी घट जाना air pollution होता है, राइट।
कैसे होता है, कौन से फैक्टर जो कंट्रीब्यूट कर रहे हैं? Smoke emitted by industries, industries से बहुत ज्यादा जो गैसेस निकलते हैं ना, हार्मफुल गैसेस, ठीक है, जैसे कोल वगैरह जला रहे हैं तो उससे जो गैसेस निकलता है, इससे air pollution होता है। Poisonous gases emitted in the process of chemical treatment, ठीक है, यहाँ पे सेंटेंस छूट गया है, मतलब बेसिकली केमिकल ट्रीटमेंट के दौरान भी जो पॉइजनस गैसेस जो आता है, ठीक है, उसके कारण air pollution हो रहा है। Emission of gases by the motor vehicles, motor vehicles अभी के समय में ना बहुत ज्यादा मोटर व्हीकल्स हो गया है, लोग हर व्यक्ति चाहता है मेरे घर में गाड़ी हो, बाइक, कार, ये सब चीजें, ठीक है, उससे निकलने वाला जो गैसेस होता है वो भी एयर की क्वालिटी को खराब करता है, ठीक है। याद रखिएगा air pollution होने से बहुत ही डेडली डिजीज हो सकते हैं, लाइक अस्थमा, हाइपरटेंशन, ये सब चीजें, क्लियर, जो कि एक बहुत बड़ा सीरियस चैलेंज है ह्यूमन लाइफ के लिए, ठीक है। अगर बात करें नेक्स्ट water pollution का, तो water pollution, वाटर भी भाई जितनी आवश्यक हमारे लिए एयर है, कहीं ना कहीं उतनी आवश्यकता हमारे लिए पानी भी है, वाटर भी है, ठीक है। Pollution ऑफ वाटर का मतलब होता है वाटर की क्वालिटी खराब हो जाना, ठीक है। और जब वाटर की क्वालिटी खराब होती है तो उससे भी बहुत सारे डिजीज होने लगते हैं, ठीक है। अब कौन से फैक्टर हैं जो कि वाटर का क्वालिटी खराब कर रहा है? इंडस्ट्रियल वेस्टेज, इंडस्ट्रीज से जितने भी वेस्टेज आते हैं उसे क्या किया जाता है, रिवर वगैरह में डंप कर दिया जाता है, ठीक है। इसके कारण रिवर के जो वाटर है उसका पूरा क्वालिटी खराब हो जाता है, उसमें रहने वाले जीव खराब हो जाते हैं, ठीक है। Domestic sewerage that flows into stream and rivers, ठीक है, जो घरेलू यूज में करते हैं हम लोग, जो गार्बेज वेस्टेज आता है उसको भी हम लोग कहीं ना कहीं डंप कर देते हैं रिवर वगैरह में। Agriculture run off that runs into stream and rivers, बहुत सारे एग्रीकल्चर में पेस्टिसाइड, इंसेक्टिसाइड वगैरह यूज होता है, ठीक है, वो भी रिवर वगैरह में बह जाता है, बारिश होता है तो रिवर वगैरह में जाता है तो क्वालिटी वहां पे भी खराब हो जाता है। थर्मल पावर हाउसेज जो डिस्चार्ज करता है मिक्स्ड एसेज है ना, तो वो भी वाटर में कहीं ना कहीं चला जाता है, ठीक है। तो these are the reason which causes water pollution. Next है noise pollution, मतलब जो आवाज है ना, काफी लाउड आवाज, ये सब होने से क्या होता है, noise pollution आता है, ठीक है। कहता है कि अगर noise pollution की बात करें तो ये बेसिकली कैसे आता है, sound produced by machines used in industries, industries में जब मशीन्स वगैरह यूज होता है काफी ज़्यादा साउंड प्रोड्यूस करता है, उसके कारण भी noise pollution होता है। Sound produced by cars, trucks and other means of transport, ये सब भी आवाज बहुत ज्यादा करता है। Sound produced by machines in construction work है ना, तो कंस्ट्रक्शन वर्क वगैरह के कारण भी noise pollution होता है, ठीक है। ये सबसे क्या होता है, लोगों की सुनने समय सुनने की क्षमताएं कहीं ना कहीं noise pollution से घटने लगती हैं, क्लियर।
तो ये आपका Pollution हो गए आपके तीन। दूसरा प्रॉब्लम, पहला प्रॉब्लम तो प्रॉब्लम जो environment का पहला प्रॉब्लम था Pollution, दूसरा प्रॉब्लम क्या था, excessive exploitation of natural resources, ठीक है। नेचुरल रिसोर्सेज का मतलब क्या हुआ, नेचर के द्वारा दिया गया वैसे रिसोर्सेज जो हम ह्यूमन अपने लाइफ को चलाने के लिए यूज में लाते हैं, लाइक फॉरेस्ट, मिनरल, सोइल, ये सब चीजें, ठीक है। होता क्या है, in order to achieve economic growth man needs natural capital along the physical capital. देखिए नेचुरल रिसोर्सेज को नेचुरल कैपिटल भी बोलते हैं। जब व्यक्ति इकोनॉमिक मतलब हम लोग जब इकोनॉमिक ग्रोथ करते हैं तो हमें physical capital that is machines वगैरह के साथ साथ नेचुरल कैपिटल दोनों को चाहिए, ठीक है। As a result of increase in production there is depreciation of both physical capital and natural capital. Simple से जानते हैं, जब प्रोडक्शन प्रोसेस होगा, इकोनॉमी मतलब ग्रोथ होगा, मतलब प्रोडक्शन होगा, प्रोडक्शन होगा तो फिजिकल कैपिटल जिस प्रकार से डेप्रिसिएट करता है ना, वैल्यू उसका घटते जाता है, ठीक है, यूज के साथ साथ वो खराब होते जाता है, तो वैसे ही नेचुरल रिसोर्सेज जो नेचुरल कैपिटल है वो भी खराब होते जाता है, ठीक है। Often we make provision for the replacement of physical capital. Physical capital जो है उसको रिप्लेस करते हैं दूसरे मशीन से, but the depreciation degradation of natural capital, इसका तो रिप्लेसमेंट हम लोग नहीं कर पा रहे हैं ना, इग्नोर कर देते हैं। जब, अ, पूरा फैक्ट्री देना है तो पूरा deforestation कर दिए, लेकिन जितना पेड़ चला गया, जो नेचुरल रिसोर्स गया, का क्या कहीं दूसरे जगह वैसा हम उगाएँ? नहीं, ये समस्या है, ठीक है। तो ये जो हमारा excessive exploitation of natural resource है, उसी के अंतर्गत टर्म है आपका deforestation. Deforestation क्या होता है? देखिए जंगल की कटाई, राइट, मतलब फॉरेस्ट की कमी होना, यही deforestation है। आपको पता होगा इंडस्ट्रियलाइजेशन एक गुण है, ठीक है, मतलब ये बहुत अच्छी बात है, हम वरदान है, लेकिन ये बैन भी है। क्या, कैसे? क्योंकि जब इंडस्ट्रियलाइजेशन होता है तो लोगों का इनकम जरूर बढ़ता है, ठीक है, क्वालिटी ऑफ लाइफ जरूर सुधरता है, लेकिन इंडस्ट्रियलाइजेशन के प्रोसेस में deforestation बहुत ज्यादा होता है। कैसे? Trees are felled to meet growing demand for woods. जो लकड़ी वगैरह का डिमांड हो रहा है उसके कारण ट्रीज को कट किया जा रहा है। एंड बहुत सारे प्रोडक्ट हैं जो फॉरेस्ट प्रोडक्ट हैं, फॉरेस्ट मिनरल्स, ठीक है, उसके कारण लकड़ी का कटाई हो जाता है। इंडस्ट्रियलाइजेशन लीड्स टू अर्बनाइजेशन। जब इंडस्ट्रियलाइजेशन होता है तो उससे अर्बनाइजेशन होता है। And urbanisation induces deforestation. Simple सी बात है, अर्बनाइजेशन जहां पे होगा deforestation होना ही होना है, ठीक है। बहुत सारे फॉरेस्ट को क्लियर कर दिया जाता है for the sake of development, है ना। Multipurpose river project like Bhakra dam और दामोदर वैली प्रोजेक्ट, ये सब चीजें के कारण भी deforestation होता है। जो डैम वगैरह बनता है तो उसके आसपास का एरिया जो है उसको क्लीन किया जाता है, मतलब जो जंगल वंगल है वो काटा जाता है, ठीक है।
एक और टर्म इसी में आता है excessive use of natural resources में D degradation of land. Simple सी बात है, डिग्रेडेशन ऑफ लैंड का मतलब होता है लॉस ऑफ फर्टिलिटी, है ना, जो लैंड है उसकी प्रोडक्टिविटी कम होना। क्लियर? कैसे होता है? सॉइल इरोजन के कारण हो सकता है, ठीक है, जो बाढ़ वगैरह आता है इस सब के कारण सॉइल इरोजन होता है। और इसका भी एक बहुत बड़ा रीजन deforestation है। जब deforestation होगा तो जो ऊपर का मिट्टी होता है ना वो थोड़ा कमजोर पड़ जाता है, थोड़ा भी बाढ़ आएगा ज्यादा मिट्टी बहा के ले जाता है, ठीक है। वही है soil erosion refers to loss of upper layer of the soil, है ना, टॉप लेवल जो होता है सॉइल का वो हट जाता है, उससे कारण क्या होता है, प्रोडक्टिविटी घट जाती है, ठीक है। फिर क्या है, alkalinity and salinity of soil caused by water logging. जब जल जमाव हो जाता है तो उसके कारण क्षय हो जाता है ना, जो आ, मिट्टी है उसका प्रोडक्टिविटी घट जाता है, ठीक है। ये सब चीजें हैं डी डिग्रेडेशन ऑफ लैंड। और डिग्रेडेशन ऑफ लैंड कहीं ना कहीं किससे रिलेटेड है, deforestation से, ठीक है। इसके अलावा है कॉजेज ऑफ इन्वायरमेंटल डिग्रेडेशन। आखिर क्या रीजन है कि environment का इतना क्षय हो रहा है, मतलब डिग्रेडेशन का मतलब होता है उस, उसकी जो स्थिति है वो खराब हो रही है। क्यों हो रही है? पॉपुलेशन एक्सप्लोजन पता ही है, पॉपुलेशन वर्ल्ड का काफी तीव्र गति से बढ़ रहा है और पॉपुलेशन बढ़ने से क्या होता है, लोग अपने नीड को पूरा करने के लिए environment को ही तो नुकसान कर रहे हैं, ठीक है। इंडस्ट्रियल पॉपुलेशन ज्यादा होने से इंडस्ट्रियलाइजेशन ज्यादा होता है, तो deforestation होता है, air pollution, water pollution, ये सारी चीजें Pollution, पॉपुलेशन एक बहुत बड़ा रीजन है। वाइड स्प्रेड पॉवर्टी, सिंपल सी बात है, पॉवर्टी ज्यादा होने से, ठीक है, ये भी एक रीजन बनता है environment डिग्रेडेशन। मतलब लोग क्या करते हैं, जब लोग पुअर होते हैं तो जंगल वंगल का कटाई करते करने लगते हैं, ठीक है। और क्या, इंक्रीजिंग अर्बनाइजेशन, अर्बनाइजेशन बढ़ रहा है, ठीक है, तो जंगल वंगल कट रहा है, राइट, उसके कारण भी हमारा environment डिग्रेडेशन हो रहा है। Increase increasing use of insecticide, pesticide, chemical fertilizers. Agriculture में प्रोडक्टिविटी को इनहेंस करने के लिए, बढ़ाने के लिए बहुत ज्यादा मात्रा में इंसेक्टिसाइड, पेस्टिसाइड्स, इन सब चीजों का यूज हो रहा है, जो environment की क्वालिटी खराब कर रहा है, ठीक है। रैपिड इंडस्ट्रियलाइजेशन, सिंपल सी बात है, इंडस्ट्रियलाइजेशन जहां होगा, ठीक है, तो आसपास के बड़े बड़ा एरिया में इंडस्ट्री स्टैब्लिश होता है, तो वहां पे पूरा क्लीन किया जाता है, मतलब फॉरेस्ट वगैरह जो है काटा जाता है, फिर उससे गैसेस निकलते हैं तो air pollution वगैरह भी होता है, साउंड आता है बहुत ज्यादा तो noise pollution भी होता है, उसका वेस्टेज पानी में बहाया जाता है तो water pollution भी होता है, ठीक है। <coughs> फिर है multiplicity of transport vehicles, transport vehicles के बारे में बता दिए हैं। Disregard for civic civic norms, है ना, मतलब सिविक नॉर्म हम लोग ना अपना एक प्रकार का दायित्व भूल गए हैं, ठीक है, environment को लेकर के, राइट। तो ये सब रीजंस हैं कॉजेज ऑफ इन्वायरमेंटल डिग्रेडेशन का, ठीक है। यहां तक ये ये पूरा सेक्शन आपका क्या था, environment के बारे में, ठीक है। तो अब जो नेक्स्ट वीडियो आएगा उसमें मैं डिस्कस करूंगा सस्टेनेबल डेवलपमेंट के बारे में, जो आपका environment एंड सस्टेनेबल डेवलपमेंट के चैप्टर का ही एक पार्ट है, ठीक है। तो आज कहीं तक मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।